नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल जोतिश ग्रंथ गंगा में। नजर दोश, शनिदोश, राहुद दोश सब कुछ होगा खत्म किस्मत पर लग जाएंगे चार चांग महालक्षमी दोड़ी दोड़ी चली आएगी। अगर आप कोई भी दीपक नहीं जलाती हैं घर के मंदिर में या फिर अपने घर में शाम के समय तो इससे आपके घर का बातावर्ण बहुत ज्यादा नेगेटिव तो होता ही है। आपके घर की परेशानी भी बहुत ही ज्यादा बढ़ने लगती है। घर का जो मुखिया होता है उसे बहुत ज्यादा ही महंत करनी पड़ती है। इसकी वजह से परेशानी, डिप्रेशन और टेंशन में घर का मुखिया पहुच जाता है। शाम का समय हिंदू धर्म में बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है और जो लोग शाम के समय कभी भीगी का दीपक या फिर तेल का दीपक अपने घर में नहीं जलाते हैं, तो उनके घर में हमेशा ही मुसीबत बनी रहती है। यानि की एक मुसीबत से निकलते हैं, तो दूसरी मुसीबत में उससे पहले ही फंस जाती है, और हमेशा ही धन की समस्याएं परेशानिया बढ़ती रहती हैं। उनके जो बच्चे होते हैं, वो भी उनके खिलाफ होने लगते हैं। उनका कहना बिलकुल भी नहीं मानते हैं। इसी तरह से घर का पूरा माहौल ही दुखपूर्ण होने लगता है। काफी लोग इन चीजों को मानते भी हैं, लेकिन जानते हुए भी उपाय नहीं कर पाते हैं और भूल जाते हैं. उन्हें इन चीजों से होने वाले नुकसान के बारे में पता नहीं होता है. इसी लिए रोजाना आपको एक घी का दीपक या फिर तेल का दीपक जलाना बहुत ही जरूरी होता है अगर आप नहीं जला सकते हैं तो कोई और व्यक्ती भी आपके घर में दीपक जला सकता है लेकिन रोजाना दीपक जलाना बहुत ही जरूरी होता है इसी से आपकी सभी negative energy आपके घर से हमेशा बाहर रहती है दोस्तों शाम का समय ऐसा होता है जिस समय नकारात्मक उरजाये बहुत ही ज्यादा प्रबल होती है और आपके घर में प्रवेश कर जाती है ऐसे में अगर आप घर में या घर के मंदिर में दीपक नहीं जलाते हैं तो negative energy आपको बहुत ही ज्यादा परिशान करती है आपके सभी काम बिगाडने लगती है जिस समय सूरज डूब जाता है उसी समय ये negative energy बहुत ही ज्यादा प्रबल हो जाती है उसी समय आपको मुह हात पैर धोकर दीपक जलाना चाहिए अगर आप खुद नहीं कर सकते हैं तो कोई और व्यक्ती भी आपके लिए ऐसा कर सकता है दोस्तों अब जीस घर में बहुत सारे लोग बीमार रहते हैं या फिर बिमारी कभी भी ठीक नहीं होती है तो ये भी एक संकेथ होता है कि आपके घर में बहुत ही ज्यादा नकाराक्मक उरजा आये हैं जो परेशानियों को, बीमारियों को, मुसीब्तों को बहुत ही ज्यादा बढ़ा रही है इन सभी चीजों को खत्म करने के लिए आपको अपने घर में जब सूरज धल जाता है तो उस समयघी का दीपक या फिर सरसों के तेल का या फिर तिल के तेल का दीपक भी पूर्व दिशा में आप जला सकते हैं लेकिन रोजाना इन चीजों को करना बहुत ही ज़रूरी है, तभी आपको इसके लाभ मिल पाती है अगर आपके घर में धन से जड़ी समस्याएं, नौकरी, व्यवसाय से जड़ी हुई कोई भी समस्याएं हैं अगर ऐसी समस्याएं बहुत ही ज्यादा होती है, तो आपको अपने घर के उत्तर दिशा में रोजाना ही घी का दीपक जलाना चाहिए इससे एक भी दिन आप मिस ना करें अगर आप रोजाना उत्तर दिशामेगी का दीपक जलाते हैं तो इससे आपकी धन से जुड़ी हुई समस्याएं खत्म हो जाती है जिन लोगों को नौकरी नहीं मिलती है तो उनको भी नौकरी मिलने लग जाती है और अगर वही व्यक्ति जिसको परिशानी है और वही अगर रोज दीपक जलाता है तो इससे मिलने वाले फायदे और भी ज्यादा हो जाती है शाम के समय घी का दीपक या फिर तेल का दीपक जलाना बहुत ही जरूरी होता है आप कभी भी इन चीजों को नजर अंदाज ना किया करे क्योंकि इन ही से आपके जीवन में परिशानिया बढ़ जाती है और आपको मुसीब्तों का सामना करना पड़ सकता है आपको ये जानकर हैरानी होगी कि जो भी घी का दीपक आप जलाते हैं उससे जो निकलने वाली उरजाय होती है वो आपके घर में जब फैलती है तो इससे घर का माहौल एकदम से सुख में बनने लगता है यानि की पॉजिटिव होने लगता है घर के सभी लोग शान्ती से रहने लगते हैं इसी प्रकार से जो तेल का दीपक होता है ये भी जब जलता है तो इससे आपके आसपास जितनी भी नकारात्मक उरजाय है वो खत्म हो जाती है क्योंकि इन दीपकों से निकलने वाली जो उरजाय होती है, धुवा होता है, वो नेगेटिव एनरजी को बाहर निकालता है, और आपके आसपास की एनरजी को पॉजिटिव बनाता है, तो ये बहुत ही जरूरी चीजे हैं. शाम के समय कभी भी आप इन चीजों को कभी मिसना किया करें तभी आप अपने जीवन में सफलता पा सकते हैं, और आपकी जितनी भी मनोकामनाएं हैं, वो भी पूरी होती है. दोस्तों हम अपने घर के पूजा घर में पूजा पाठ करते हैं और मूर्ती आदि रखते हैं. वहाँ पर बनता है राज्योग और दुनिया आपके कदमों में आ जाती हैं. दोस्तों बात करते हैं, उन मूर्तियों के बारे में की आखिर कौन सी दो मूर्तिया एक साथ में आपको रखते हैं. ताकि उसका सच्चा सर्वसुख आपको प्राप्थ हो सके और सबसे पहले अगर हम किसी मूर्ति की बात करें, तो दोस्तों अगर आप श्री कृष्न के भक्त हैं और बाल गोपाल की मूर्ति रखते हैं, तब आपको भगवान श्री कृष्न के साथ मातारानी राधा जी की मूर्ति भी आपको जरूर रखनी चाहिए. दोस्तों या भगवान कृष्न की अगर आपके घर में तस्वीर है, तो उसके साथ राधाजी की भी तस्वीर सन्युक्त जोडे के रूप में आपको लेकर आनी चाहिए. दोस्तों यह प्रेम और एकता की एक ऐसी अनोखी मिसाल है कि जीस घर में इन दोनों की तस्वीरे होती है, तो समझ लीजिए उस घर के अंदर किसी भी प्रकार का ग्रहकलेश नहीं होता है. दोस्तों पती, पतनी और परिवार जनों के बीच परस पर प्रेम रहता है, और घर में धन धान्य में अपने आप ही व्रिद्धी होती है, इसी लिए ये जरूरी माना गया है. अगर आप भी इन मूर्तियों को रखते हैं, तो निश्चित तौर पर आपके जीवन में अपने आप ही फायदा प्राप्थ हो जाएगा. दोस्तों कई लोग अपने घर में माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं, तो सोचते हैं कि भगवान विश्नु की भी पूजा करें या ना करें, या फिर उनकी मूर्ति साथ में रखें या ना रखें. दोस्तों हमेशा भगवान श्री विश्णू जी और माता लक्ष्मी की पूजा आपको एक साथ करनी चाहिए दोस्तों देवाधिदेव, महादेव, भगवान विश्णू और भगवान ब्रहमा जी तीनों ही देवताओं को सर्वशक्तिमान देवता माना गया है और त्री दोस्तों इसलिए आप भगवान विश्नु जी के साथ माता लक्ष्मी जी की पूजा करें। और देखते ही देखते आपके जीवन के अंदर की कंगाली समाप्त होने लगती है और धन प्राप्ती के लिए आपको लक्ष्मी गनेश जी की संयुक्त रूप से पूजा करनी चाहिए। या उनकी पूजा करें या ना करें दोस्त तो आपको निश्चित तोर पर हनुमान जी की अन्यदेवी देवताओं के साथ में भी आप मूर्ती या तस्वीर रख सकते हैं। किसी प्रकार की कोई दो राय नहीं है कि आपके उपर हनुमान जी क्रोधित होंगे या नहीं होंगे दोस्तों इसके अलावा आप प्रभु श्री राम की तस्वीर भी अपने घर के पूजा घर में रखते हैं तो आप हनुमान जी की तस्वीर रखें या ना रखें। हनुमान जी के निमित किसी भी प्रकार की पूजा या पाठ करना हो तो आप प्रभु श्रीराम से कहे दोस्तों भगवान श्रीराम के प्रियभक्त हनुमान जी है और निश्चित तोर पर आपको उतना ही आशिरवात प्राप्थ होता है जितना की आपको हनुमान जी की मूर्तिया तस्वीर का पूजन करने से होता है या फिर आप क्या करें श्रीराम दर्बार की तस्वीर अपने घर में लेकर आए और श्रीराम दर्बार की तस्वीर का पूजन करें या उनकी मूर्तिया उनके किसी प्रकार की कोई चीज आपके पास है तो आप उनका पूजन करें इसमें सारे देवी देवताओं का आपको आशिरवाद प्राप्थ हो जाता है हनुमान जी से लेकर माता सीता, भगवान श्री राम और अन्य देवी देवताओं का भी आशिरवाद आपको प्राप्थ हो जाता है तो निश्चित तौर पर अपने घर के पूजा घर में एक साथ आप ये तस्वीर रख सकते हैं आपके जीवन में राज्योग की प्राप्ती हो जाती है दोस्तों, इसी तरह अगर आप अपने घर के पूजा घर में या किसी अन्य स्थान पर अगर कोई तस्वीर रखना चाहते हैं और उसे लगा कर अपने घर में लाभ प्राप्त करना चाहते हैं तो अपने घर में या पूजा घर में आपको निश्चित तोर पर त्री देवों की तस्वीरें या मूर्ती एक ही स्थान पर लाकर जरूर रखनी चाहिए ब्रह्मा, विश्नु और महेश इन तीनों की सन्युक्त रूप से इनकी एक साथ तस्वीर अपने घर के मंदिर में या अपने घर में कहीं भी लाकर रख देनी चाहिए माना जाता है कि इन तीनों देवताओं के एक साथ दर्शन करने मात्र से हमारे बड़े से बड़े विधन और बड़े से बड़े कश्ट ऐसे ही समाप्थ हो जाते हैं इसी वजह से इन तीनों की एक साथ में तस्वीर या मूर्ती लाकर आपको पूजा जरूर करनी चाहिए दोस्तों अब बात करते हैं कि कुछ ऐसी तस्वीरें होती है या ऐसी मूर्तियां होती है जिनको आपको अपने घर के पूजा घर में स्थान ही नहीं देना चाहिए अगर आपने इन तस्वीर या मूर्ती को अपने घर के पूजा घर में स्थान दिया है तो समझ लीजिए कि आपको कंगाली का सामना करना पड़ेगा या फिर देवी देवताओं के क्रोध का सामना करना पड़ेगा दोस्त और एक बात बता दें कि मंदिर में कभी भी विशम संख्या में गणेश जी की मूर्तिया ना रखें जैसे कि एक तीन या पांच ऐसे रखना अशुब माना जाता है दो मूर्तियों को एक साथ रखना शुब माना गया है अगर आप सिर्फ गणेश जी की मूर्ती रखते हैं तो इसके अलावा किसी भी प्रकार की मूर्ती आपको नहीं रखनी चाहिए दोस्तों इन्हें स्थापित करते वक्त ध्यान दे की गणेश जी का चहरा हमेशा घर के मुख्य दर्वाजे की तरफ होना चाहिए ताकि आपको अच्छे और सच्चे धन लाभ की प्राप्ती हो और इस बात का ध्यान रखें की घर में अंगुठे से बड़े आकार का शिवलि रखना ही नहीं चाहिए उसके बाद भी अगर आप रखते हैं तो अंगुठे के आकार से बड़ा शिवलिंग आपको नहीं रखना चाहिए आप छोटा शिवलिंग रख दे और ध्यान रखें की एक से ज्यादा शिवलिंग आपको भूल कर भी नहीं रखने हैं घर में अग प्रवाइब दोश्टों मंदिर में हमेशा अगर आप हनुमान जी की तस्वीर रखना चाहते हैं, आप हनुमान जी के अनन्य भक्त हैं, तो बैठे हुए हनुमान जी की मूर्ती ही रखे. बजरंग बली रुद्र भगवान शिव के अवतार हैं. इसलिए उनके भी शिवलिन की तरह ही मूर्ती रखी. साथ ही जो पती-पत्नी होते व्यवाहिक जीवन आपने नया स्टार्ट किया है, तो हनुमान जी की मूर्ती या तस्वीर अपने कमरे में अपने बेडरुम में आपको भूल कर भी नहीं रखनी चाहिए, अन्यथा आपको आपके जीवन में कई प्रकार के दोशों का सामना क परता है, दोस्तों हनुमान जी ब्रहमचारी हैं, तो इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए, दोस्तों राधा कृष्न की मूर्तियां अगर आप जैसे अपने शयन कक्ष में सोते हैं और वो आपके बेड के सामने की तरफ रखी है, कि जैसे कि आप सुभ उठेन और आप को उठते ही पहले उनके दर्शन हो जाए, तो समझ लीजिए कि आपका जीवन माला माल होने वाला है, किसी भी प्रकार का कोई दुख धन की चिंता आपके जीवन में नहीं रहेंगी, दोस्तों इसी तरह अगर माता दुर्गा की तस्वीर आप अपने घर में लेकर आना चा की शासुर का वध करते हुए या क्रोधित अवस्था में माता लक्ष्मी की माता दुर्गा की तस्वीर ला कर आपको उनकी पूजा नहीं करनी चाहिए, दोस्तों हमेशा शान्त और सुन्दर मुख बाली तस्वीर ही अपने घर के अंदर लाकर पूजा करनी चाहिए, पितर होगा कि आप हल्दी में चावल को पीला करके ही वो चावल चढ़ाएं लेकिन तूटे हुए चावल आपको भूल कर भी माता लक्ष्मी को या अपने घर में देवी देवता को नहीं चढ़ाने चाहिए। पितरों की पूजा एक अलग स्थान पर की जाती है। पितरों के अंदर आप ऐसे ही इनकी पूजा पाठ आप नहीं कर सकते हैं। इनकी पूजा पाठ में अगर किसी प्रकार की कमी रह जाती है तो उनको बहुत ज्यादा क्रोध आ जाता है। इनके क्रोध का आपको सामना करना पड़ता है। इसी वजह से आपको इस प्रकार की तस्वीर या मूर्ती या अपने घर के अंदर नहीं रखना चाहिए। और जो पहले हमने आपको बताया उस प्रकार की तस्वीरें तो निश्चित तौर पर आप रखकर अपने जीवन में फाइदा प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप भगवान शिव से प्यार करते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखें हर हर महादेव ओम नमः शिवाय जै शिव शंकर एक लायक तो बनता है।